Pooja Bhatt के पिताजी महेश भट्ट जो है घर में एंट्री ले चुके हैं, पर आलिया भट्ट भी सेट पे पहुँची, पर वो अंदर नहीं आई हैं। महेश भट्ट ने आते ही जो है Fukra Insaan को थप्पड़ मारे और मनीषा को बोला, चुप बदतमीज। काफ़ी अच्छा लग रहा है महेश भट्ट जो है आए हैं घर के अंदर, काफ़ी अच्छा माहौल जो है उन्होंने बनाया, काफ़ी अच्छी कहानियाँ वो सुनाते हुए नजर आ रही हैं। अपनी बेटी से पहले जो है सबको गले मिले हैं, जदादिद को, बेबिका को, काफ़ी अच्छे से उन्होंने मतलब कि इस सीज़न को फॉलो किया है, देखा है, उनको उतनी नॉलेज है, वो बोल रहे हैं तो पता चल रहा है कि वो अपनी बेटी के कारण ओटीटी सीज़न टू देख रहे हैं। और मस्ती करते हुए जो है टफ मैन, सॉफ्टी मैन, बहुत ऐसा वैसा बोला और Fukra Insaan को बहुत प्यार से दो थप्पड़ मारे। मनीषा को बोला कि हम शांति से बात करेंगे, मतलब कि शांति होना चाहिए आंखों आंखों में। हालांकि मनीषा आंखों में देख नहीं पाई है because नहीं हो पाता है, तो वहां पर वो घूरते रहे और जैसे ही वो जिया से बात कर रहे थे तब बोला कि बदतमीज, मैं बात कर रहा हूँ, तो ये बात बोल दी है। अभी देखेंगे कि आगे आगे क्या बात करते हैं। और उन्होंने बहुत ही अच्छी अपनी जीवन की कहानी सुनाई है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लगा है महेश भट्ट आए हैं? हालांकि लोगों का भी मानना था, मेरा भी मानना था, क्योंकि आलिया भट्ट सेट पे पहुंची थी पर वो अंदर तो नहीं आई है, या मे बी शायद एक और वे में वो अंदर आए। अभी महेश भट्ट जो है वो अंदर आ चुके हैं। कितना समय वो बिताते हैं, क्या सब चीज़ें करते हैं, बहुत ही फेस, फेस रिकग्नाइज कर रही हैं, देख रही हैं, क्या मालूम वो जो है आने वाले समय में इनको काम दे, जो फेसेस इनको अच्छे लगे। क्या कहते हैं आप? आपको कैसा लगा महेश भट्ट आए हैं, अपनी बेटी से मिले हैं, आंखों में आंसू भी जो है उनके आ चुके हैं। ज़रूर कीजिए कमेंट बॉक्स में कमेंट। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।